नमस्कार साथियों, स्वागत है अपने YouTube channel study help Hindi में। फ्रेंड्स, इसमें हम लोग आरआरबी NTPC CBT-2 और ग्रुप डी के लिए प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। तो यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। जो भी विद्यार्थी NTPC CBT-2 और ग्रुप डी की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। तो फ्रेंड्स, आप सभी इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा और डेली हम लोग एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। तो यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न दिया है कि स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? यदि आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हैं। वैसे इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 1936 में। स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना 1936 में हुई थी। 15 अगस्त 1936 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा यह गठित एक राजनीतिक संगठन था। अगला प्रश्न है कि साहित्य 2020 के नोबेल पुरस्कार के प्राप्तकर्ता कौन थी? तो इसका आंसर होगा, देखिए फ्रेंड्स, इसमें चार ऑप्शन दिया है। इसका आंसर होगा option number C, Louise Gluck. Louise Gluck जो है कि नोबेल पुरस्कार विजेता है। साहित्य में 2020 का नोबेल पुरस्कार विजेता लुइस ग्लक हैं। अगला प्रश्न है, अमित पांघाल किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो इसका आंसर होगा option number B, boxing. Amit Panghal boxing से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि पिक्रिक एसिड को रासायनिक रूप से किस नाम से जाना जाता है? पिक्रिक एसिड को रासायनिक रूप में किस नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का आंसर होगा option number A, two four six tri nitrophenol. Picric acid को टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि गुगामल नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? गुगामल नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option number B, Maharashtra. Gugamal राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। भारत के संविधान का डैश धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है। तो इसमें आपको बताना है कि धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, 25 से 28। अनुच्छेद 25 से 28 के बीच में धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन है। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य असम का है? तो इसमें आंसर हो जाएगा option number C, Sattriya. Sattriya नृत्य असम का है। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य असम का है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Sattriya. Sattriya और बिहू दो नृत्य हैं जो कि असम से संबंधित हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बांध पेरियार नदी पर बना है? पेरियार नदी पर कौन सा बांध बना है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इडुक्की बांध। इडुक्की बांध पेरियार नदी पर बना है जो कि केरल में स्थित है। अगला प्रश्न है, सत्रह सौ चौहत्तर का पिट्स इंडिया एक्ट भारत में किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के तहत पेश किया गया था? तो इसका आंसर होगा option number D, Warren Hastings. Warren Hastings के द्वारा जो है कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी का पेश किया गया था। अगला प्रश्न है, माउंट मेरापी ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? माउंट मेरापी ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इंडोनेशिया में। माउंट मेरापी ज्वालामुखी इंडोनेशिया में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व कैंसर दिवस भारत में किस तारीख को मनाया जाता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। ICC international panel of match referee में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन है? इसका आंसर होगा option number C, G S Lakshmi. G S Lakshmi जो है कि ICC international panel of match referee में नियुक्त होने वाली पहली महिला है। अगला प्रश्न है कि नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? इस प्रश्न का उत्तर होगा option number D, Godavari. Nashik Godavari नदी के किनारे स्थित है। निम्नलिखित में से किसे देशबंधु के नाम से जाना जाता है? इस प्रश्न का उत्तर होगा option number C, Chittaranjan Das. Chittaranjan Das को देशबंधु के नाम से जाना जाता है। भारतीय रासायनिक जीव विज्ञान संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारतीय रासायनिक जीव विज्ञान का मुख्यालय, जीव विज्ञान संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कोलकाता में। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में स्थित है। पृथ्वी के वैज्ञानिक अध्ययन को डैश के रूप में जाना जाता है। इसमें आपको बताना है कि पृथ्वी के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है। इसका आंसर होगा option number B, geology. Geology जो है कि पृथ्वी के वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस हार्मोन को मुख्य रूप से आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number D, adrenaline. Adrenaline को आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है।
निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थित, विश्व धरोहर स्थल में स्थित है? विश्व धरोहर स्थल है। तो इसका आंसर आप सभी को बताना है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऐरावतेश्वर। ऐरावतेश्वर मंदिर जो है कि यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में स्थित, विश्व धरोहर स्थल है। यह जो है कि यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल ऐरावतेश्वर मंदिर, यह मंदिर तमिलनाडु में स्थित है। अगला प्रश्न है, चिकन पॉक्स डैश नाम के वायरस के कारण होता है। इसका आंसर होगा option number C, varicella zoster. Varicella zoster जो है कि वायरस का नाम है, किस वायरस का? चिकन पॉक्स के वायरस का नाम है वायरिसो वायरिसेला जोस्टर। इसके बाद अगला प्रश्न है, रंगभूमि डैश द्वारा लिखी गई है। तो आपको बताना है इसमें से कि रंगभूमि पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रेमचंद्र। रंगभूमि पुस्तक प्रेमचंद्र जी के द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न है, चंदावर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? चंदावर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध लड़ा गया था। चंदावर का युद्ध जयचंद और मोहम्मद मोहम्मद गौरी के बीच ग्यारह सौ चौरानवे में लड़ा गया था। अगला प्रश्न है कि अपवर्तक शक्ति का मात्रक क्या है? अपवर्तक शक्ति यहाँ रिफ्रैक्टिव पावर या फिर रिफ्रैक्टिव पावर, अपवर्तक शक्ति का मात्रक क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डायोप्टर। अगला प्रश्न है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जिनेवा, जो कि स्विट्जरलैंड में है। तो यहाँ विश्व व्यापार संगठन W T O, world trade organisation का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसमें कुल एक सौ चौंसठ देश सदस्य हैं और उस, और इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। अगला प्रश्न है, दिलीप ट्रॉफी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? इसका उत्तर हो जाएगा option number C, cricket. Duleep trophy cricket से संबंधित है। अगला प्रश्न है कि विश्व पहला विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया गया था? पहला विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया गया था? इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, 2004 में पहला विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। वैसे विश्व रक्तदाता विश्व रक्तदाता दिवस 14 जून को मनाया जाता है और पहली बार 2004 में इसको मनाया गया था।
अगला प्रश्न है कि भारत में सबसे अधिक आबादी वाली जनजाति कौन सी है? भारत में सबसे अधिक आबादी वाली जनजाति कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भील जनजाति भारत में सबसे अधिक आबादी वाली जनजाति है। 2011 की जनगणना के अनुसार भील भारत की सबसे बड़ी आदिवासी समूह है। भीलों की आबादी भारत में सबसे अधिक है। आ, अगला प्रश्न है, गिरनार पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? गिरनार पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, गुजरात में। गिरनार पहाड़ी गुजरात में स्थित है। गिरनार गुजरात के जूनागढ़ में एक प्राचीन पहाड़ी है। इन्हें गिरिनगर या रेवतक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। यह पहाड़ी आठ सौ छाछठ हिंदू और जैन मंदिरों से आच्छादित है। यह पहाड़ी तीन हज़ार छः सौ बहत्तर फीट ऊंची है। तो गिरनार पहाड़ी कहाँ स्थित है? गुजरात राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, बृहदेश्वर मंदिर किसके द्वारा बना, बनाया गया था? बृहदेश्वर मंदिर जो कि तमिलनाडु में स्थित है, तमिलनाडु में स्थित है। और बृहदेश्वर मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रा, राजा राज चोला। राजा राज चोला के द्वारा जो है कि बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया गया था। एक हज़ार तीन और एक, एक हज़ार दस ईस्वी के बीच में राज राजा चोल प्रथम के द्वारा बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया गया था। यह तमिलनाडु के तंजावुर में स्थित है। अगला प्रश्न है आपका, विष्णुपुर मंदिरों का समूह भारत के किस राज्य में है? विष्णुपुर मंदिरों का समूह भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर होगा option number A, West Bengal, Paschim Bengal इसका आंसर हो जाएगा कि विष्णुपुर मंदिरों का समूह भारत के पश्चिम बंगाल में स्थित है। अगला प्रश्न है, नुआखाई त्योहार, नुआखाई त्योहार कहाँ मनाया जाता है? Nuakhai festival is observe in, तो इसमें बताना है आपको कि नुआखाई जो त्यौहार है वह किस राज्य में मनाया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा में। नुआखाई फेस्टिवल उड़ीसा में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश में हीनयान बौद्ध धर्म का पालन किया जाता है? निम्नलिखित में से किस देश में हीनयान बौद्ध धर्म का पालन किया जाता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि इन सभी में हीनयान बौद्ध धर्म का पालन किया जाता है। श्रीलंका में भी, म्यांमार में भी, थाईलैंड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, all of the above. अगला प्रश्न है, डैश सारंगी संगीत वाद्य यंत्र के एक महान वादक हैं।
इसमें आपको बताना है कि सारंगी वाद्य यंत्र जो है उसके महान वादक एक महान वादक हैं, तो इनमें से वह व्यक्ति कौन है? इसका आंसर होगा option number C Pandit Ram Narayan. Pandit Ram Narayan जो कि सारंगी संगीत वाद्य यंत्र के एक महान वादक हैं। अगला प्रश्न है, इसाबेल पेरोन दुनिया की पहली महिला राष्ट्रपति हैं, वह किस देश से संबंधित हैं? इसाबेल पेरोन दुनिया की पहली महिला राष्ट्रपति हैं, वह किस देश से संबंधित है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अर्जेंटीना। वह अर्जेंटीना की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा ने डैश संशोधन अधिनियम पारित किया जिसने न्यूनतम मतदान की आयु को 18 वर्ष कर दिया। तो पहले 21 वर्ष थी, उसके बाद 18 वर्ष कर दिया गया। तो कौन से संविधान संशोधन के तहत इसको किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इकसठवां संविधान संशोधन किया गया था जिससे मतदान की आयु 18 वर्ष कर दी गई थी। अगला प्रश्न है कि डैश में भारत का पहला निजी तौर पर संचालित रेलवे स्टेशन है। तो निजी तौर पर निजी तौर पर संचालित पहला रेलवे स्टेशन किस राज्य में है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश में। निजी तौर पर संचालित जो रेलवे स्टेशन है वह मध्य प्रदेश में है। हबीबगंज हबीबगंज रेलवे स्टेशन जो कि भोपाल शहर में है और तो भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। तो इस प्रकार से इसका आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, डैश को भारतीय रेलवे के जनक के रूप में जाना जाता है। तो इसमें से किसको भारतीय रेलवे के जनक के रूप में जाना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number C Lord Dalhousie. Lord Dalhousie को भारतीय रेलवे के जनक के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में भारतीय रेलवे की पहली महिला लोको पायलट हैं। भारत में भारतीय रेलवे की पहली महिला लोको पायलट हैं। इसका आंसर हो जाएगा option number C Surekha Yadav. Surekha Yadav भारतीय रेलवे की पहली महिला लोको पायलट हैं। अगला प्रश्न है, सरोजिनी नायडू को किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था? सरोजिनी नायडू को किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1925 में। 1925 में जो है कि सरोजिनी नायडू को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था।
अगला प्रश्न, ओपन प्रोग्राम के बीच स्विच करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? ओपन प्रोग्राम के बीच स्विच करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर होगा option number A, alt plus tab. Alt plus tab की का उपयोग करने पर जो ओपन प्रोग्राम है उसको स्विच करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। भारत में कागजी मुद्रा की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? भारत में कागजी मुद्रा की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 1861 में भारत में कागजी मुद्रा की शुरुआत हुई थी। डैश को मेडिसिन मेकर पावर लिस्ट 2020 के शीर्ष 20 वैश्विक लीडर में चित्रित किया गया था। तो आपको इसमें से बताना है कि मेडिसिन मेकर पावर लिस्ट 2020 के शीर्ष 20 वैश्विक लीडर में चित्रित किसको किया गया था। इसका आंसर होगा option number D, Kiran Mazumdar, जो कि बायोकॉन कंपनी की फाउंडर है किरण मजूमदार, उन्हीं को medicine medicine maker power list 2020 के शीर्ष 20 वैश्विक लीडरों में भी चित्रित किया गया था। अगला प्रश्न है, सिल्वर लाइन रेल परियोजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई थी? सिल्वर ला, सिल्वर लाइन रेल परियोजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई थी? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, केरल राज्य में जो है कि सिल्वर लाइन रेल परियोजना की शुरुआत की गई। नेक्स्ट प्रश्न है, असम की पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इसमें से आपको बताना है कि वह कौन सी महिला है जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह असम की पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री थी। इसका आंसर होगा option number B, Syeda Anwara Taimur. Syeda Anwara Taimur जो कि असम की पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री थी। नेक्स्ट प्रश्न है, वाई एस आर संपूर्ण पोषण योजना सितंबर 2020 में किस राज्य द्वारा शुरू की गई थी? इसका आंसर होगा option number D, Andhra Pradesh. Y S R संपूर्ण पोषण योजना सितंबर 2020 में आंध्र प्रदेश राज्य के द्वारा शुरू की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, डैश ने प्रवासी अमूर बाझों के शिकार के खिलाफ चेतावनी जारी की थी। तो इसमें से आपको बताना है कि किस राज्य ने प्रवासी अमूर बाझों, अमूर फाल्कन जो होते हैं, के खिलाफ के शिकार के खिलाफ चेतावनी जारी की थी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, त्रिपुरा राज्य के द्वारा इसकी चेतावनी जारी की गई थी। यह क्यों हुआ था? क्योंकि त्रिपुरा में सर्दियों के मौसम में झीलों के आसपास प्रवासी पक्षी जैसे अमूर बाज देखे जाते हैं। कई प्रतिबंधों के बावजूद कई पक्षियों का सालाना शिकार किया जाता है। इसलिए नवंबर 2020 में त्रिपुरा के वन विभाग ने अमूर बाज के शिकार की चेतावनी देते हुए एक आदेश जारी किया था? प्रवासी पक्षी वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत प्रतिबद्ध है। तो वन्य जीव वन्य जीव अधिनियम कब आया था इसका? तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत इस चेतावनी को जारी की गई थी। अगला प्रश्न है, दो ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए। दो ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए। इसका आंसर हो जाएगा option number C, PV Sindhu. PV Sindhu जो कि वह पहली भारतीय हैं जिन्होंने दो ओलंपिक पदक जीती हैं। अगला प्रश्न है कि दुनिया के पहले म्यूजियम ऑन व्हील्स हाल ही में डैश में उद्घाटन किया है। तो दुनिया के पहले म्यूजियम ऑन व्हील्स का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? इसका आंसर होगा option number A, Kolkata. Paschim Bengal Kolkata में जो है कि दुनिया के पहले म्यूजियम ऑन व्हील्स का उद्घाटन किया गया। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी प्रैक्टिस।